हे गाइस, कोरल कैसल के दक्षिण पूर्व कोने में एड ने एक विशाल घनाकार कलाकृति रखी है, जो आठ फीट लंबी है और प्रत्येक पक्ष लगभग चार फीट चौड़ा है। एड ने चट्टान के अंदरूनी हिस्से को काट दिया है और हर तरफ खिड़कियां बना दी हैं। उन्होंने केंद्र में आग के लिए एक गड्ढा और धुएं को बाहर निकालने के लिए ऊपर एक वेंट बनाया है। गड्ढे से कुछ इंच ऊपर एड ने एक बड़ी गोल धातु की वस्तु को लटका दिया है, जो एक मॉडल टी फोर उन्नीस सौ पच्चीस से एक रेयर Axle डिफरेंशियल है। इसे खोला जा सकता था और वहां फुटबॉल फिट हो सकता था। यह अजीब दिखने वाली संरचना क्या है? मैंने जो स्पष्टीकरण सुना वह प्रभावशाली नहीं था। Edward Leedskalnin ने चिकन और हॉट डॉग पकाने के लिए इसका इस्तेमाल किया। वह गड्ढे में आग लगा देते और भोजन को डिफरेंशियल में डाल देते। अब हमारे पास एक Air Tight बर्तन है जो भोजन को तेजी से पकाता है और इसे हर जगह बिखरने से रोकता है। एड ने कल्पना की थी कि उनकी प्यारी पत्नी आएगी और इस कुकर का इस्तेमाल उसमें रोजाना खाना बनाने के लिए करेगी। यह स्पष्टीकरण सही होता यदि एड एक सनक भरा काल्पनिक जीवन जीते, जो उन्होंने स्पष्ट रूप से नहीं किया था। इसके अलावा एड के पास पहले से ही दो मिट्टी के तेल के स्टोव थे, एक टॉवर में जो बर्तन और धूपदान के साथ आज भी मौजूद है। दूसरा चूल्हा उनके लकड़ी के केबिन में था। ज्यादातर लोग नहीं जानते कि एड महल की दीवारों में नहीं रहते थे। वह कोरल कैसल के पीछे एक लकड़ी के केबिन में रहते थे, जो उनकी मृत्यु के एक दशक बाद जल गया था। तो एड ने आठ फुट लंबा कुकर बनाने में समय और ऊर्जा खर्च क्यों की? जैसा कि मैंने कुकर के तल का निरीक्षण किया, मुझे वास्तव में कुछ रोमांचक लगा। एड ने लगभग जमीनी स्तर पर एक पाइप लगाया है जो फायर पिट से जुड़ा था। आग के गड्ढे के बीच में छेद सिर्फ एक सीधा छेद नहीं था, यह एक एल आकार की सुरंग थी जिसे नीचे के पाइप से जोड़ने के लिए सावधानी से ड्रिल किया गया था। नीचे के पाइप पर एड ने बोल्ट के लिए छेद के साथ लोहे के निकले हुए युग्मन को बड़े करीने से फिट किया है। मैंने आपसे कहा था कि एड बहुत प्रतिभाशाली थे। यह अकाट्य प्रमाण है कि कुकर वास्तव में एक लोहार की भट्टी है। उसने नीचे के पाइप पर एक हैंड क्रैंक ब्लोअर लगाया होगा जो नीचे से ऊपर की ओर हवा को बल देता होगा। यह शीर्ष पर एक उच्च तीव्रता की लौ पैदा करेगा, जिससे यह विभिन्न लोहार के कार्यों के लिए एकदम सही हो जाएगा।
आज भी आप एड के टूल रूम में जा सकते हैं और विभिन्न आकारों की धातु की कई विषम आकार की वस्तुएं पा सकते हैं। इन उपकरणों पर अज्ञात के टैग हैं, क्योंकि विशेषज्ञ यह पता नहीं लगा सकते हैं कि एड ने उनका उपयोग कैसे और क्यों किया। ये रहस्यमयी वस्तुएं साबित करती हैं कि एड ने बारबेक्यू कुकर में फोर्ज करके इस्तेमाल किए गए कार के पुर्जों से अपने उपकरण खुद बनाए, लेकिन यह सिर्फ आइसबर्ग का एक सिरा है। लटकता हुआ लोहे का डिफरेंशियल लोहार फोर्ज को एक नए स्तर पर ले जाता है। कोरल कैसल में क्या हो रहा है, इसका एक उत्कृष्ट उदाहरण बारबेक्यू कुकर है। लोगों को समझ में नहीं आता कि एड ने कोरल कैसल क्यों बनाया, इसलिए वे सिर्फ यह मान लेते हैं कि ये सभी वस्तुएं एक सनकी आदमी की व्यर्थ रचनाएं हैं। एक मिनट सोचिए, एड की दूरबीन और धूपघड़ी के बारे में हमें पता चलने का एकमात्र कारण यह है कि एड ने उनके बारे में अपनी किताबों और पैम्पलेट्स में लिखा था, नहीं तो धूप घड़ी एड की दोस्त के लिए खाना पकाने का कटोरा होती। आप यहाँ देख सकते हैं, इस उपकरण पर एक पट्टिका है जिस पर Ed's Cooker लिखा हुआ है। अगर इस वीडियो के बारे में सभी को पता चल जाए तो यह पट्टिका बहुत जल्द ही बदल जाएगी। हमें इसका नाम बदलकर एड्स ब्लैक स्मिथिंग फोर्ज करना होगा। मैं प्रवीण मोहन, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करना ना भूलें और सभी अपडेट्स पाने के लिए घंटी के बटन को भी क्लिक करें। कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मैं आपसे जल्द ही बात करूंगा। बाय।